को लाइक कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स मित्र को सेयर कर दीजिए जैसे कि पहले भी हमने आज जब सुरुवात में सेगंड समेश्री क्लासेज लिया था तो हमने बहुत ही इच्छी से डिस्कल्स किया था ठीक है तो चलिए जानते हैं इस्ट्रक्टर अप्रोच क्या होत कि इसका मतलब क्या होता है मिनिंग ऑफ इस्ट्रक्टर यानि किसी भी सेंटेंस के लिए सबसे पहले जो भत्तुपूर होता है वो की हर एक वर्ट कहां पर कौन से जगह पर फिट और किस तरीके से उसको मिनिंग फुल बनाया जा सकता है ठीक है ताकि तबी तो आप एक तरीके से आप सेट नहीं कर सकते हो तो चलिए जानते हैं सबसे पहले क्या कह रहा है आरेजमेंट्स ओफ वर्ड्स इंसर्टन ओर्डर डैट कनवे सम मिनिंग यानि देखिए अभी मैंने बताया कि यहां पी यहीं होता है कि किस तरीके से किसे भी वर्ड को किस तरीके से उस से कुछ अर्थ मेंनिंग निकल सके दूसरा जो पॉइंट कहता है डिफरेंट आरेजमेंट ओफ वर्ड्स कनवें डिफरेंट मिनिंग यानि अगर आप आरेजमेंट अलग धंग से करते हैं तो क्या डिफरेंट मिनिंग यानि उसका अलग अर्थ निकलता है अब यह एक्ज आपके सामने तीन वर्ड दिख रहा है अब आप इसको किस तरीके से सेट कर सकते हो जिसका अलग अलग अर्थ निकले जैसे कि तीनी वर्ड है सबसे पहले जो मैंने वहां का सेंटेंस बोला मतलब मैं पढ़ रही हूँ क्या मैं पढ़ रही हूँ तो आप देख सकते हो कि तीन वर्ड है लेकिन जब इस तरीके से सेट करते हैं कि कुछ उसका अलग अर्थ निकलता है ठीक है और फिरेंट्स आपसे भी को बताऊ कि यह जो आपका इस्ट्रॉक्शलमे थड़ा होता है सबसे ज़्यादा जो फोकस किया जाता है वो लिस्निंग और स्पेकिंग पर किया जाता जैसे कि मैंने कल डिस्कस भी किया था जो bilingual method होता है या फिर जो audiolingal method होता है वो किस पे focus होता है तो speaking और listening पे ज़्यादा focus होता है चलिए कुछ example देख लेते हैं ताकि आप सभी को बहुत अच्छे से समझ में आ जाए जैसे देखिए C is smart यानि वह सुन्दर है ठीक है इस सी इसमार्ट क्या वह स्मार्ट है इसमार्ट सी हिस वाकई वह स्मार्ट है तो friends आप देख सकते हो C is smart केवल 3 वर्ड है लेकिन हमने इस तरीके से इसको सेट किया कि तीनों ही मेनिंग के कुछ अलग अलग अर्थ निकलते है तो friends यही है इस्ट्रक्शन एप्रोच और सबसे ज़्यादा इसी फे फोकस किया जाता है ठीक है C is smart Is C smart Smart C is ठीक है आगे बढ़ते हैं अब देखिए New Approach and Oral Oral Approach यानि जो आपका यह Method होता है जो द्रिश्टी Code होता है वो Oral और Oral पे बैस जोता है ठीक है सुनने और बोलने पर ठीक है listening and speaking Learning of foreign language Mastery of structure is more important than the vocabulary यहाँ पर क्या बोला जा रहा है कि अगर आप विदेशी भासा सीख रहे हो अगर आप उसमें Mastery यानि आप उसमें बहुत अच्छा अपना जो भी है प्राप्त करना चाहते हो जो भी आप language सीख रहे हो बहुत ही अच्छी सीखना चाहते हो तो सबसे पहले जो आपका important यानि जो महत्योपूर होता है वो structure होता है उसके बाद vocabulary आती है यानि सबसे ज़्यादा जो महत्योपूर माना जाता है वो structure पर ध्यान दिया जाता है उसके बाद देख सकते हो more important than the vocabulary यानि सबसे पहले structure पर ध्यान दिया जाता है तब आप सब्दावली पर ध्यान देंगे तो बहुत ही महत्योपूर लाइन है learning of foreign language मास्टी यानि आप foreign language या अभी देशी भासा में बहुत ही अच्छी से सीखना चाहते हो तो आपको मास्टी मतलब होता है महारत ठीक है तो सबसे पहले तो सबसे ज़्यादा जो महत्योपूर होता है वो structure का होता है तब आपका vocabulary का होता है next जो point कहता है best on the principle of speech not writing यानि जो आपका यह सिधान्थ है यह भाशर क्योंकि listening और speaking बोलना और सुनने पे best जोता है ना कि writing ठीक है तो यह बहुत ही महत्योपूर लाइन है based on the principle of speech not on writing यानि जो आपका यह सिधान्थ होता है instruction approach सिधान्थ होता है यह भाशर यानि आप कहा सकते हो सुनने और बोलने का पे best जोता है अधारित होता है लिखने पर नहीं focus on certain structure and pattern यानि सबसे ज़यदे जो focus किया जाता है structure और pattern पे focus किया जाता है जैसे अभी सुरू से हम लोग discuss कर रहे है अगला जो point कहता है students are oral and students copy them by drill यानि सबसे पहले जो students होते हैं वो शुनते हैं उसके बाद copy करते हैं और उसके बाद बहुत सार प्रैक्टिस करते हैं जिसमें आपका repetition, substitution and question answering होता है ठीक है next two point कहता है individual student acquired 275 basic structure after schooling and complete 3000 words in wake यानि जब जो चात्रों होते हैं जब वो class यानि जब school ने पढ़ते हैं तो वो 275 basic structure यानि वो इतना word अपने आप वो complete कर लेती हैं और जैसे उनका schooling complete होता है उनकी schooling सिक्षा जैसे complete होता है तो वो 300 सब्द उनका सब्दावली में आ जाता है अब देखे सेलेक्शन ओफ इस्ट्रक्चर सबसे पहले तो आपको structure यानि आपको सुरुवाती पढ़ाते time यानि जब आप सुरुवात में इस approach से पढ़ा रहे हो तो उस time आपको क्या ध्यान देना चाहिए तो सबसे पहले simple structure यानि बहुत ज़्यादा tough नहीं होना चाहिए बिल्कुल simple structure होना चाहिए ताकि उनको बहुत ही असानिक साथ समझ में आ जाए ठीक है जैसे कि simple structure में आपके आ सकते हो कि जैसे he is he is a sing इस तरीके से आप मतलब simple होना चाहिए उसके बाद देखिए useful होना चाहिए उसके बाद teachable structure यानि पढ़ने योग यह होना चाहिए और productivity होनी चाहिए तो friends यह हो जाता है selection of structure सबसे पहले simple उसके बाद useful उसके बाद teachable और उसके बाद productivity अब देखिए teaching structure situation सबसे पहले तो देखिए आपको gesture and action करके बताना चाहिए blackboard का यूज़ करना चाहिए और उसके बाद picture chart model इसका भी यूज़ करना चाहिए तो यह हो जाता है teaching structure situation उसके बाद देखिए type of structure यानि जो आपका type यानि कौन कौन से तो सबसे पहले sentence structure यानि walk के जैसे simple rather is a good girl ठीक है formula structure तो इसमें जो आपका हो जाता है good afternoon फ्रेज structure जिसमें आपका फ्रेज कुछ आ जाते हैं ठीक है फ्रेज वाले walk क्या उसके बाद देखिए edumic structure जिसमें मुहावरे आ जाते है तो friends ये देखिए आपका पूरा structure अब देखिए इसमें ये पूरा क्या था आपका मेरिट था अब दी मेरिट में आप कहल सकते हो कि इसमें क्योवल और क्योवल किस पे focus किया जाता है listening और speaking यानि reading और writing को neglect कर दिया जाता है ठीक है और इसमें जो vocabulary पे ध्यान नहीं दिया जाता है इसमें बोलर जाता है कि सबसे ज़्यादा फोकस करना चाहिए वह structure यानि सन रचना पर focus करना चाहिए और उसके बाद आपको वेकैप पर बढ़ना चाहिए उसके बाद देखिए सबसे पहले तो इसमें जो आपका जो भी छात्र होते हैं वह सबसे पहले यानि जो चाहत्र होते हैं इसमें भी क्या वह अपना पॉइंट नहीं रह सकते सिंपल आप सभी को समझ में आ गया होगा और सबसे ज़्यादा फोकस किया जाता है वह समझा चनात्मक और जो उनका teaching method होता है वह oral और oral यानि listening and speaking होता है ठीक है तो friends चलिए एक बार और आपसे भी को बता दे ताकि दो मिनट में आपसे भी को बहुत ही असानिक साथ clear हो जाए देखिए अगर आप एक्जाम में आता है structure approach क्या होता है इसका meaning क्या होता है तो सबसे पहला जो आपका point होगा arrangement of words in certain order that convey some meaning यानि किसे भी words को किस तरीके से हम उसे शेट करें आरेंज करें ताकि उसका एक meaningful वाक्य बन सके different arrangement of words convey different meaning यानि different तरीके से अगर हम अलग तरीके से उसका आरेंज करते हैं तो उसका अलग अलग आर्थ भी निकलता है जिसे आपसे भी को see is smart, see is smart, see is smart, see is new approach सबसे महत्यपोर, oral और oral approach यानि listening और speaking पर यह best जोता है अगर आपको learning यहाँ पर कहला है learning a foreign language, mastery of structure is more important than the vocabulary यानि अगर आप foreign language सीख रहे हो उसमें आपको mastery हसल करना है तो सबसे पहले तो आपको structure पर ज़्यादा focus करना होगा उसके बाद आपको vocabulary पर ध्यान देना होगा वेज रहन दर प्रिंशपल यानि जो यह आपका structure होता है या सिधान भाशड यानि listening और speaking पर होता है not writing, focus on certain structure and pattern यानि सबसे ज़्यादा focus किस पर किया जाता है structure and pattern पर किया जाता है student or oral and student copy them by drill यानि सबसे पहले तो जो students होते हों सुनते हैं उसके बाद copy करते हैं फिर बहुत ज्यादा drilling यानि practice करते हैं repetition, substitution and question answering करके इस तरीके से याद करते हैं individual student acquired 225 basic structure after schooling and complete 3000 words in vocab यानि जब वो school में होते हैं तो 275 इस तरीक से basic structure उनको पता होता है या vocab का पता होता है और उसके बाद जैसे उनके school सिक्षा समाप्त होती है तो वो 300 words उनके vocab में आजाता है selection of structure सबसे पहले simple होना चाहिए फिर useful, best, teachable और उसके बाद productive होनी चाहिए उसके बाद देखिए teaching structure यानि आप किस तरीके से use कर सकते हो तो action करा के blackboard करे उसकर के picture chart model दिखा के उसके बाद देखिए sentence सबसे पहले तो types of structure चार होता है sentence structure, formula structure, fresh structure और edemic तो सबसे पहले sentence में आपका simple आता है formula में आप कह सकते हो कि अभिवादन good afternoon good night ये सभी आ जाते हैं ठीक है thank you ये सभी जितने भी आपके sister 4 के वाक्य होते है ये formula structure में आ जाते है फ्रेज आ जाते है ठीक है और ठीक है और जो fourth है इसमें आपका मुहावरा आ जाता है प्रेलिश का लिंक आप सभी को comments box या फिर description box में हर एक वीडियो का लिंक मिल जाएगा आप वहाँ से जाकर देख सकते हो फ्रेंट्स आज की वीडियो में जानेंगे कि situational approach क्या होता है नाम से पता चल रहा है कि किसी भी वर्स या कुछ भी आप पढ़ा रहे हो तो वैसा है situation आप अगर बनाएंगे तो बहुत ही effective प्रभावी रहता है ठीक है situational approach क्या होता है चलिए जानते हैं वीडियो को लाइक कर देजिए और अपने फ्रेंट्स मित्रों को सेर कर दिए देखिए पहले जो आपका लाइन दसीच्वेशन आप प्रोच इंडिकेट्स एस टू हाव टीचर सुड क्रिएट रियल सिच्वेशन इन दवास्रूम देख इसारी इस्ति बनाना वैसा ही कसँ टू प्रोच इन देखिए यहानि खतक हरता है इस टू क्या शूट किरियाट्स रहेतर कैसे a real situation in the classroom यानि वो किस तरीके से वास्तविक इस्तिक कैसी बनानी चाहिए इस से इसके थुरू आप सभी को यानि जो टीचर है उसको बहुत ही अच्छे से प्राप्त यानि जो भी situational approach के थुरू उसको पता लगता है कि किस तरीके से एक classroom को किस तरीके से create करना चाहिए ठीक है यहां पर provide होगा गलती से mistake हो गया है provide to the people. ठीक है? यहां पर क्या कहता है? यहां पर people रहेगा ठीक है यहां पर people और यहां पर provide सही कर लिजेगा सबसे पहले और particular situation help the teacher यानि अगर उसका जो situation बनाता है सबसे ज़्याता साहता किसको होता है वो teacher क्यों होता है क्यों क्योंकि अगर वो situation बहुत ही अच्छा रूची पूर बना लेता है तो जो कुछ भी पढ़ाता है वो सिखाता है उसको जो कुछ भी समझाता है उसको बहुत ही असानी रहेगी ठी तो उसको बहुत ही असानी हो जाती है जब इस तरीके का वो situational बना लेता है यही कह रहा है और पार्टिकुलर situation help the teacher to provide practice to the people to explain its meaning यानि बहुत ही असानी तरीके से और सबसे जादे सहायता मिलती है वो teacher को ही मिलती है और बहुत ही असानिक साथ वो अपने सिस्यों के साथ explain कर सकता है, उनका अर्थ बता सकता है और उनको practice करवा सकता है ठीक है, आगे देखते हैं, a particular situation may be created in the classroom by use of maps, picture, various, ठीक है object और by drawing on the blackboard, it can thus by release that to create a relevant situation is practical problem यानि आप किस तरीके से situational approach को create कर सकते हो, बना सकते हो, एक classroom में, आप maps के तरू, picture के तरू, भीविन, ठीक है, various मतलब होता है, आपका various मतलब होता है, भीविन तरीके होते हैं, भीविन तरीके और by drawing यानि color के तरो blackboard पे आप बना कि सिखा सकते हो, it can thus be release that, create a relevant situation is practical problem यानि जब आप इस तरीके का situational बना लेती हो, तो यह महसूत किया जा सकता है, कि यह एक प्राशांगिक इस्तिती बनाने के लिए, क्या है, बहुत ही अच्छे से जो भी आपके सामने जो भी problem आती है, आप बहुत ही असानिक साथ इसको हल कर लेते हो, ठीक है, आगे बढ़ यानि जो आपका यह इसका जो पहला नाव यही होता है, कि इससे क्या होते है, चात्र के बीच में रूची पैदा होती है, ठीक है, क्योंकि आप देख सकते हो, कि इसके लिए जो टीचर है, बहुत सारे मतलब की अनकसे द्वारा, चित्र द्वारा, बेवीन वस्तों के बहुत जादा मतलब की वो प्रैक्टिस, या आप कह सकते हो, कि उनको समझाने के लिए वैसा वाता और बनाता है, तो क्या होता है, कि उनको छात्र जो होते है, वो उनको रोची आती है, तो इसका पहला बेनिफिट तो यही हुआ, इस क्रिएट इंट्रेंश एमांग दे इ आप कह सकते हो, कि जो भी छात्र होते हैं, जो कुछ भी सीखते हैं, वो शीखने पर बहुत ज्यादा बल देते हैं, ठेके, इंफेसेज इस गीवन और लर्न बाई, तेके, अगला जो आपका पॉइंट कहता है, एक्सेंट चैंस, मेक दे क्लास्रूम एटमेसफियर, ठेके, जो आपका यहाँ जो क्रिया होता है, यह बहुत ही अच्छे, यानि आप कह सकते हो, कि क्लास को जीवन्त बनाते हैं, या आप कह सकते हो, यानि जीवन्त यानि बहुत ही सुन्दर बातावर बन जाता है, अगला जो आपका यहाँ पॉइंट कहता है, कि lot of material and use to make the learning suitable and interesting, यान यहाँ पे इसका जो मतलब हो जाएगा कि बहुत सारी शावागरी और सीखने को उप्योग और दिल्चस्प बनाने के लिए उप्योग किया जाता है, यानि बहुत सारे material and ताकि जो आप कुछ भी सीख रहे हैं, जो कुछ भी स्टुडेंट सीख रहे हैं, बहुत ही असानिक ठीक है, अब देखिए, lot of example can be given, यानि बहुत सारे उधारण भी दिये जा सकते हैं, तो अब देखिए, next, stress in given on learning through learning, यानि यहाँ पे आपका हो जाएगा, ठीक है, कि जो आपका जो बल दिया जाता है, stress दिया जाता है, वो बहुत जादा सीखने पे बल दिया जाता है, कि उ इसे लिए तो बहुत सारे material कारवी यूज किया जाता है, अब देखिए, इसका disadvantage क्या हो जाता है, disadvantage of the situation approach, यानि जो आपका, जो approach होते हैं, इसके क्या कुछ कमी है, इसके बारे में जानते हैं, suitable of lower class, क्यों, क्यों यह lower class में, क्योंकि जो छोटे बच्ची होते हैं, उन पे ही जादा सुट करेंगा, क्योंकि आप देख सकते हो कि जब बड़े, यानि जो बड़े, जैसे कि हम कह सकते हैं, जो senior class में, अगर हम इसका यूज करेंगे, तो फिर बहुत ज्यादा time लगेगा, और हर एक जो कुछ भी topic पढ़ा रहा है, इसमें यही होता है, कि अगर आप सकते हैं, तो उसका आप चड़िया का फोटो लाए, पिक्चर लाए, या फिर आप ब्लैक बोर्ड पे वैसे ही बनाए, यानि वो सब कुछ आपको करके, बहुत ही explain करके समझाना होता है, तो इसलिए यह लोवर क्लास में suitable है, नो कि बड़े क्लास में, ठीक है, no need senior class, यानि बड़े क्लास में इसकी आवसकता ही नहीं पड़ती है, क्योंकि वो इतना जरूरत नहीं होता है, इतना समझाने के आवसकता नहीं होती है, ठीक है, वो असानिक साथ समझ सकती है, इसलिए यह senior class में इसकी आवसकता नहीं पड़ती है, textbook cannot be taught by this method यानि आप simple हम कह सकते हैं कि किताबी भासा का यूज नहीं किया जा सकता है इसमें क्योंकि हर एक point को बहुत ही अच्छे से clearly तरीके से बताया जाता है तो इसलिए किताबी भासा का यूज नहीं किया जाता है friend teacher, sorry यहाँ पे रहेगा trained teacher required for it यानि यहाँ पे एक अच्छे trained teacher की आवशकता पढ़ती है क्योंकि जब तक एक अच्छा trained teacher नहीं रहेगा तब तक किसी भी topic को अगर पढ़ाता है तो बहुत ज़्यादा problem आएगी क्योंकि उनको समझाना है तो इसलिए एक trained teacher की आवशकता पढ़ती है ताकि हर एक topic, हर एक object के तरीके से material को तुरू explain करके और बहुत सारे example उसके पास होने चाहिए तो इसलिए आप कह सकते हूँ कि trained teacher की आवशकता पढ़ती है तो friends ये पूरा था situational approach अगर मैं shortly में बताओ कि situational approach होता क्या है तो situational approach जो होता है जैसे एक सिक्षक होता है और एक ये क्या बहुत सारे सिल्स्या होते हैं तो सिक्षक का उसमें ये रोल होता है कि वो जो कुछ भी सिखाए उनको बहुत ही असानिक सा समझ में आना चाहिए इसके लिए यह सिच्वेशनल approach बनाया गया इसके लिए सबसे पहले कहा गया कि अगर आप जो कुछ भी सिखाना चाहते हो अगर सिख से पे बहुत ज़्यादा effective करना चाहते हो तो आपको सबसे पहले वैसा वातावर बनाना चाहिए वैसा महोल बनाना चाहिए ठीक है और मैं आप सभी को बताओ कि बहुत कम उबाव जो आपका ये बीदी है इसमें बहुत ही बच्चे कम उपते हैं क्योंकि ये तो बहुत ज़्यादा interesting होता है आपने देखा कि चित्र के दवारा ठीक है blackboard पर ड्रॉइंग करके maps के दवारा मतलब बहुत सारे material का use किया जाता है ताकि उनको कुछ भी मतलब उबाव नह लगे और असानिक साथ सीख स इंडिकेट ऐस टू हाँ टीचर सुड ग्रीट डिचुवेशन इंदा क्लास्रूम यानी एक सिख्चक को इंडिकेट करता है की आपको किस तरीके से एक रियर थीक वास्विक सिच्वेशन किस तरीके से बनाना है थीक है उसके बाद इंग सबसे जादा जो हैल्प करता है य उसके बाद a particular situation may be created, यानि आप किस तरीके से create कर सकते हो, तो map के दोरा, picture के दोरा, विविन ऐसे object है, drawing के दोरा, उसके बाद देखिए, advantage of situational approach, यानि क्या-क्या इसके lab है, it's create interest, यानि बहुत जादा रूची आती है, emphasis is given on learn by play, यानि बहुत जादा सीखने पर बल दिया जाता है, खेलने पर बल दिया जाता है, यानि खेल-खेल में भहुत को सिखा दिया जाता है, accent chance make the classroom atmosphere lively, यानि बहुत ही जादा, यानि इस accent के थूँट जो classroom होता है, आप क्या सकते हों कि जो उसका वातागर होता है, वो जीवन्त या बहुत जादा सुन्दर हो जाता है, lot of material and use to meet the learning suitable and interesting, यानि इसमें बहुत जादा material क्या हो सकता पड़ती है, क्योंकि इनका जो उद्देश से होता है कि किसी भी topic, किसी भी कुछ भी सिखा रहे हो, तो वो असानिक सा समझ ले, रूची, पूड़, होश है कि इसलिए बहुत जादा material का उप्योग किया जाता है, lot of example can be given, यानि बहुत जादा उधारण भी दिये जाते हैं, यानि सबसे ज़्यादा बल सीखने पर और बोलने पर भी दिया जाता है, ठीक है, यहाँ पर speaking रहेगा, अब डिस्वांटेज यानि या जो होता है, सूटिबल लोवर क्लास में क्यों है, ठीक है, नो नेट सीनियर क्लास और कितावी भासा का उतना यूद नहीं किया जाता है, और इसके लिए एक ट्रेंट टीचर की आउशकता पढ़ती है, तो बस आप सभी को इतने ही कुछ महतोपोर पॉइंट से जो कि याद करने होंगे, तो फ्रेंट साज के लिए इतना ही वीडियो को लाइक कर दीजिए, और अगर आपने जितने भी अप्रोजे या मेधर्ड वाले वीडियो नहीं देखे हैं, तो आप से भी कोई डिस्क्रिप्सन बोक्स में मिल जाएगा, आप वहाँ से जाकर देख सकते हो, तो थैंक्स फर वाचिंग, टेक केर और बेस्ट अफ लख, और मिलते हैं नौ बजे वाली क्लाइब,